साफ बात हुई कि आप महागठबंधन छोड़ के आइए, आपको निषाद आरक्षण हम लागू करेंगे।
हम्म।
कोई आपसे भीख नहीं मांग रहे हैं, वो हमारा हक है, उस हक को VIP पार्टी मांग रही है।
हम्म।
पार्टी लड़ाई क्या है BJP से? BJP से लड़ाई यही है कि आप अपनी पार्टी को विलय कर लीजिए।
हम्म।
अरे साहब, पार्टी को विलय कर लेंगे तो 2014 से लेकर 2022 तक जो निषाद आरक्षण के नाम से जितना निषाद भाई बहन अति पिछड़ा लोग घूम रहा है, सबको ठग दें, दूसरे नेता के जैसा बन जाए हम लोग।
हम्म। हम्म। अच्छा।
आज हमारे आदरणीय सन ऑफ मलाह मुकेश सहनी जी अगर भारतीय जनता पार्टी की बात मान लेते तो आज भारतीय जनता पार्टी केंद्र में मंत्री बना रही थी, जिसमें अनुप्रिया पटेल जी को बनाया गया।
हम्म। हम्म।
यही जनता गद्दी में भी बैठाती है, यही जनता गद्दी से उतार भी देती है।
अच्छा।
लेकिन निषाद आरक्षण की जो प्राथमिकता है, निषाद आरक्षण की लड़ाई भारत VIP पार्टी का जो है, सन ऑफ मलाह आदरणीय मुकेश सहनी जी के नेतृत्व में हर एक कार्यकर्ता जो है इस इस आंदोलन को हम लोग और तेज करने वाले हैं।
हम्म। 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 नमस्कार, जनता जंक्शन में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज। देखिए, बिहार में सात सीटों पर एमएलसी चुनाव जो होने वाले थे, उन सातों सीटों को अब कहीं ना कहीं रिक्त जो था वो भर दिया गया है। दो सीट गई है जनता दल यूनाइटेड के खाते में, दो सीट गई है भारतीय जनता पार्टी के खाते में और तीन सीट गई है आरजेडी के खाते में, राष्ट्रीय जनता दल के खाते में। और मुकेश सहनी का कार्यकाल कुछ दिनों में समाप्त होगा, तो मुकेश सहनी के पार्टी के प्रवक्ता हैं Dev Jyoti जी, उन्हीं से जानेंगे क्योंकि मुकेश सहनी को लेकर के एक बार एक वक्त बिहार में काफी बवाल हुआ था कि उनके मंत्रिपरिषद का क्या होगा, उनके एमएलसी पद का क्या होगा। हम उनसे बात करते हैं। Dev Jyoti जी, क्या करेंगे अब मुकेश सहनी? अब तो पार्टी भी लगभग टूट गई।
साफ साफ बात है, जो पूरे देश की जो निषादों का आवाज़ को बुलंद कर रहा है, उसको काउंसिल में और असेंबली में जाने से रोका जा रहा है कि आप अपनी आवाज़ को बुलंद नहीं कर सके।
हम्म। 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 हम्म।
भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी से क्या मांग थी? भारतीय जनता पार्टी से जब हम लोग महागठबंधन में आदरणीय तेजस्वी यादव जी के साथ, आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी के साथ जब राजनीति कर रहे थे, उस समय साफ बात हुई कि आप महागठबंधन छोड़ के आइए, आपको निषाद आरक्षण हम लागू करेंगे।
हम्म। हम्म।
निषाद आरक्षण की बात हुई थी।
हाँ।
VIP पार्टी का मेन उद्देश्य क्या है? सबसे पहला मांग था निषाद आरक्षण, जो 75 साल से जो आपका ड्यू है, कोई आपसे भीख नहीं मांग रहे हैं, वो हमारा हक है, उस हक को VIP पार्टी मांग रही है।
हम्म। हम्म।
जो आपको देना था आपने तो कहा देंगे।
हम्म। हम्म।
कोटि कोटि धन्यवाद देते हैं आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को, उन्होंने अनुशंसा किया केंद्र को, केंद्र उसको रोकी हुई है।
हम्म। अच्छा।
आज निषाद आरक्षण हम नहीं देंगे, तो निषाद आरक्षण क्यों नहीं देंगे?
हम्म।
उसके लिए भारतीय जनता पार्टी बोल नहीं, नहीं बोल रही है कुछ कि क्यों नहीं देंगे।
हम्म।
आपको बताना पड़ेगा ना भाई। इसीलिए ना महागठबंधन छोड़ के हम लोग आए। भारतीय जनता डबल इंजन की सरकार है,
हम्म। हम्म।
नीतीश कुमार जी की सरकार है, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है।
हम्म।
दूसरी चीज है कि आप पार्टी लड़ाई क्या है BJP से? BJP से लड़ाई यही है कि आप अपनी पार्टी को विलय कर लीजिए।
हम्म।
अरे साहब, पार्टी को विलय कर लेंगे तो 2014 से लेकर 2022 तक जो निषाद आरक्षण के नाम से जितना निषाद भाई बहन अति पिछड़ा लोग घूम रहा है, सबको ठग दें, दूसरे नेता के जैसा बन जाए हम लोग।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा, ठगने की नहीं कोशिश करेंगे।
अरे भाई गजब हाल है, जो जनता को छोड़ के चल जाए हम ऐसो आराम की जिंदगी।
हम्म। हम्म।
आज तो केंद्र में मंत्री होते ना, आज हमारे आदरणीय सन ऑफ मलाह मुकेश सहनी जी अगर भारतीय जनता पार्टी की बात मान लेते तो आज भारतीय जनता पार्टी केंद्र में मंत्री बना रही थी, जिसमें अनुप्रिया पटेल जी को बनाया गया केंद्र में मंत्री।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा ये बताइए, अब मुकेश सहनी का आवास भी छिन जाएगा कुछ दिनों बाद, एमएलसी पद तो उनका जाएगा ही, आवास भी छिन जाएगा, तो रहेंगे कहाँ और क्या करेंगे?
देखिए
आगे की लड़ाई बहुत लंबी होने वाली है।
जब ऐसा है ना, बम्बई जब गए थे ना, संघर्ष कर रहे थे बम्बई में 2006, 7, 8, उस समय तीन बाई पाँच के कमरे में सोते थे और पब्लिक बाथरूम में वो जाते थे, वो अपना घर भी नहीं था।
हम्म। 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 हम्म।
यहाँ जनता के लिए काम करना है, बंगला, गाड़ी, घर, लोग जो है ऐसो आराम की ज़िंदगी नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
यही जनता गद्दी में भी बैठाती है, यही जनता गद्दी से उतार भी देती है।
अच्छा।
लेकिन निषाद आरक्षण की जो प्राथमिकता है, निषाद आरक्षण की लड़ाई भारत VIP पार्टी का जो है सन ऑफ मलाह आदरणीय मुकेश सहनी जी के नेतृत्व में हर एक कार्यकर्ता जो है इस इस आंदोलन को हम लोग और तेज करने वाले हैं।
हम्म। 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 कैसे तेज करेंगे? ना ही आपके पास सत्ता है, ना ही कुर्सी है।
अरे भाई सत्ता सत्ता से क्या है, मतलब उस समय हम लोग आंदोलन नहीं कर रहे थे क्या? 2020 में कोई एहसान किया भारतीय जनता पार्टी क्या उनको काउंसिल भेज के?
हम्म। हम्म।
बात सब बड़ा पार्टी है, वीआईपी को तोड़ने के बाद कह रही है कि हम बड़ा पार्टी, हम बड़ा पार्टी।
हम्म। हम्म।
अरे वीआईपी को तोड़ने के बाद है ना BJP बड़ा पार्टी बनी, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
हम्म। हाँ।
अभी 2024 की तैयारी हम लोग शुरू कर चुके हैं लोकसभा में।
हम्म। हम्म। हम्म।
आने वक्त जो है हमारे आदरणीय सन ऑफ मलाह मुकेश सहनी जी की ताकत जो है केंद्र तक पहुंचेगा।
हम्म। अच्छा, पूरी तैयारी हो चुकी है।
कर रहे हैं आप, हर एक डिस्ट्रिक्ट में पता तो कीजिए।
बिहार की भी जो स्थिति बनी हुई है, चाहे वो शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार की हो, भारतीय जनता पार्टी के नेता कोई मानने को तैयार ही नहीं है कि बिहार में हम पिछड़े हुए हैं। नीति आयोग का रिपोर्ट नहीं मान रही है, कह रही है कि हमने बहुत काम किया। आपके नज़र में क्या लगता है कि क्या काम हुआ बिहार में?
देखिए, बिहार एक अति पिछड़ा राज्य है, इसमें बहुत काम करने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
2005 से आदरणीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में जो कम ही पैसा में, लिमिटेड पैसा,
हम्म। हम्म। हम्म।
एक अति विशेष राज्य की दर्जा भी मांग है, जो आदरणीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी हमेशा मांग कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा Dev Jyoti, एक बताइए, आप भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ तो बोलते ही हैं, पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ आपको बहुत नजदीकियां लगता है, उनके खिलाफ कुछ नहीं बोलते?
क्यों नहीं बोलेंगे? जो निषाद आरक्षण का पक्षधर होगा एक भी स्टेटमेंट दिखा दीजिए आदरणीय नीतीश कुमार जी के ऊपर जो निषाद आरक्षण के खिलाफ में और निषादों के और अति पिछड़ों के खिलाफ में वो बोले हैं।
हम्म। हम्म।
उन्होंने अनुशंसा किया, उन्होंने अनुशंसा किया कि भाई निषाद आरक्षण को, निषाद भाई बहनों को एस सी एस टी में शामिल कर लिया जाए।
हम्म। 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 हम्म।
तो केंद्र में पड़ा हुआ है, कोई भीख, फिर से बोल रहे हैं, भीख नहीं मांग रहे हैं, वो हक है, वो लौटाना पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी को।
हम्म। हम्म।
आज नहीं तो कल उनको समझ में आएगा। जिस तरह से उत्तर प्रदेश, बिहार
हम्म।
और ये आपका झारखंड, ये तीन राज्य में हम लोग मांग कर रहे हैं।
हम्म।
हम लोग मांग क्या है, जिस तरह से बंगाल में और दिल्ली में निषादों को एस सी एस टी में शामिल किया गया है, उस तरह से आप भी कर दीजिए।
अच्छा।
बंगाल में तो लागू है, दिल्ली में लागू है, तो बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश में क्यों नहीं लागू होगा?
हाँ। अच्छा, यहाँ पे लागू करा के ही रहिएगा।
हर कदम, हर एक खून पसीना सब एक करेगा लोग लड़ने के लिए।
हम्म। पूरी तैयारी हो चुकी है।
जी जी।
तो ये थे हमारे साथ Dev Jyoti, जो कि वीआईपी विकासशील इंसान पार्टी के प्रवक्ता हैं। बहरहाल आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगर आपको YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।